नमस्कार, आप देख रहे हैं हरियाणा का सबसे बेहतरीन न्यूज चैनल, जहां मिलती हैं आपको सिर्फ काम की खबरें। मैं हूं सत्यपाल और आप देख रहे हैं CWB Hindi news. एक अप्रैल से प्रदेश भर की 410 मंडियों में गेहूं की खरीद होगी शुरू। हरियाणा सरकार ने किसानों के हितों का ध्यान रखते हुए इस बार 410 मंडियों में गेहूं की खरीद करने का निर्णय लिया है। एक अप्रैल से प्रदेश भर में गेहूं की खरीद शुरू की जा रही है। किसानों को मंडी में गेहूं की फसल बेचने में किसी प्रकार की कोई परेशानी का सामना न करना पड़े, इसलिए मंडियों की संख्या ज्यादा रखी गई है। यह जानकारी प्रदेश के उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला ने दी। डिप्टी सीएम ने बताया कि सिरसा जिले में गेहूं खरीद के लिए चौसठ मंडियां बनाई गई हैं। इसी तरह फतेहाबाद की बात करें तो इक्यावन मंडियां बनाई गई है। कैथल में इकतालीस, जींद में पैंतीस, हिसार में उनतीस, सोनीपत में चौबीस, करनाल कुरुक्षेत्र में तेईस तेईस, अंबाला में पंद्रह, पलवल यमुनानगर में तेरह तेरह, पानीपत में बारह, भिवानी में ग्यारह, झज्जर रोहतक में दस दस, दादरी में आठ, फरीदाबाद व महेंद्रगढ़ में छह छह, गुरुग्राम व नूह में पाँच पाँच, पंचकुला व रेवाड़ी में तीन तीन मंडियों में गेहूं की खरीद होगी। उप मुख्यमंत्री ने यह भी बताया कि क्षेत्रीय कार्यालय यानी मंडियों को रविवार के दिन भी खोलने का निर्णय लिया गया है। महंगाई पर शैलजा ने सरकार को घेरा, जनता को पेट्रोलियम पदार्थों के दामों में बढ़ोतरी कर रिटर्न गिफ्ट दिया। हरियाणा कांग्रेस अध्यक्ष कुमारी शैलजा ने कहा कि चार राज्यों में विधानसभा चुनाव जीतने की खुशी में भारतीय जनता पार्टी यानी बीजेपी ने देश की जनता को पेट्रोलियम पदार्थों के दामों में बढ़ोतरी कर रिटर्न गिफ्ट दिया है। रसोई गैस सिलेंडर के दाम में एकदम से पचास रुपए की बढ़ोतरी करना अपने आप में ही एक रिकॉर्ड है। जिस तरह से पेट्रोल डीजल के दाम फिर से बढ़ने शुरू हो गए हैं, इससे महंगाई और बढ़ेगी। इसके लिए लोगों को तैयार रहना होगा। वहीं कांग्रेस अध्यक्ष ने कहा कि रसोई गैस के दामों में एकमुश्त पचास रुपए की बढ़ोतरी से केंद्र सरकार का महिला विरोधी चेहरा उजागर होता है। इस बढ़ोतरी से आम जनता पर और बोझ पड़ेगा, तो वहीं गृहिणियों का रसोई घर का बजट बिगड़ना लाजमी है। हरियाणा में धर्म परिवर्तन निवारण विधेयक सहित पंद्रह अहम बिल हुए पास, पचास घंटे हुई चर्चा। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने विधानसभा के बजट सत्र के समापन के बाद प्रेस वार्ता को संबोधित करते हुए कहा कि इस बार विधानसभा के बजट सत्र की करीब बारह बैठकें बुलाई गई हैं और सदन में पचास घंटे तक चर्चा भी हुई, जिससे पंद्रह अहम विधेयक पारित हुए हैं। उन्होंने कहा कि साल दो हजार बाईस तेईस के लिए राज्य का बजट अंत्योदय को समर्पित है, तो वहीं पंक्ति में खड़े अंतिम व्यक्ति का उत्थान करना ही हमारी सर्वोच्च प्राथमिकता है। मुख्यमंत्री ने बताया कि विधानसभा में हरियाणा विधि विरुद्ध धर्म परिवर्तन निवारण विधेयक दो हज़ार बाईस भी पारित किया गया है। इसका उद्देश्य ऐसे मामलों में कमी लाना है जिसमें जबरन या फिर किसी गलत इरादे से धर्म परिवर्तन किया जाता है। कोई अपनी मर्जी से धर्म परिवर्तन अवश्य कर सकता है, बशर्ते कि उसे जिला मजिस्ट्रेट के सामने आवेदन प्रस्तुत करना होगा। उन्होंने कहा कि समाज का भाईचारा बिगड़ना नहीं चाहिए। मुख्यमंत्री ने कहा कि ट्रैक्टर किसानों के उपयोग का वाहन है, इसलिए एनसीआर में आने वाले प्रदेश के जिलों के लोगों को दस साल पुराने डीजल ट्रैक्टरों पर साल दो हज़ार पच्चीस तक राहत प्रदान करने के लिए विधानसभा में हरियाणा विधि यानी विशेष उपबंध संशोधन विधेयक दो हज़ार बाईस पारित किया गया है।
आज 10 घंटे तक गुरुग्राम की सीमा में नहीं होगी हैवी व्हीकल्स की एंट्री। अहीर रेजिमेंट आंदोलन को देखते हुए लिया गया निर्णय। एनएच 48 से गुरुग्राम की ओर जाने वाले भारी वाहनों को 23 मार्च यानी आज 10 घंटे तक गुरुग्राम की सीमा में प्रवेश नहीं करने दिया जाएगा। यह निर्णय गुरुग्राम में अहीर रेजिमेंट को लेकर प्रस्तावित मार्च पोस्ट को देखते हुए लिया गया है। गुरुग्राम ट्रैफिक की ओर से पड़ोसी जिलों की पुलिस को भी इस संदर्भ में सूचना दे दी गई है। अहीर रेजिमेंट की मांग को लेकर गुरुग्राम की खिड़की दौला टोल प्लाजा के निकट धरने पर बैठे आंदोलनकारियों ने बुधवार को शहीदी दिवस पर वहां से गुरुग्राम के हीरो होंडा चौक तक मार्च पास्ट निकालने का कार्यक्रम घोषित किया हुआ है। बता दें कि जयपुर, रेवाड़ी और नारनौल से आने वाले भारी वाहनों का रूट पंचगांव से डाइवर्ट कर दिया जाएगा। इसी तरह दिल्ली की ओर से आने वाले हैवी व्हीकल्स को सोहना व दूसरे मार्गों से डाइवर्ट किया जाएगा। इसमें आवश्यक सेवाओं से जुड़े वाहनों को अलग रखा गया है। हाईवे पर बाहरी वाहनों को सुबह सात बजे से लेकर शाम पाँच बजे तक गुरुग्राम में सीधे एंट्री नहीं करने दी जाएगी। कैथल के उपायुक्त प्रदीप दहिया ने कहा है कि हरियाणा सरकार द्वारा बेटियों के भविष्य को लेकर सुरक्षित व उज्जवल रखने के लिए आपकी बेटी हमारी बेटी योजना चलाई जा रही है। योजना के तहत बेटियों को शिक्षा देने व सशक्त बनाने के लिए आर्थिक मदद दी जाती है। उन्होंने कहा कि योजना का उद्देश्य राज्य में बालिकाओं के जन्म के प्रति सामाजिक दृष्टिकोण में परिवर्तन लाना, कन्या भ्रूण हत्या पर रोक लगाना, लिंगानुपात में सुधार तथा बालिकाओं को शिक्षा के उचित अवसर प्रदान करना है। उपायुक्त ने बताया कि महिला एवं बाल विकास विभाग के माध्यम से चलाई जा रही इस योजना के तहत ग्रामीण एवं शहरी क्षेत्रों में जन्मी अनुसूचित जाति तथा बीपीएल परिवारों की पहली बेटी के जन्म पर इक्कीस हजार रूपए तथा सभी वर्गों की दूसरी व तीसरी बेटी के जन्म पर इक्कीस हजार रूपए की राशि जीवन बीमा निगम में निवेश की जाती है। एलआईसी की ओर से लाभार्थी के नाम से एक मेंबरशिप सर्टिफिकेट जारी किया जाता है। इस मेंबरशिप सर्टिफिकेट को बच्ची के वयस्क होने के बाद लगभग एक लाख रुपए मिलेगा, लेकिन उस समय लाभार्थी लड़की अविवाहित होनी चाहिए। उन्होंने बताया कि योजना का लाभ लेने के लिए आवेदक को सरल पोर्टल के माध्यम से ऑनलाइन आवेदन करना होगा। आवेदन के लिए लाभार्थी लड़की के जन्म प्रमाण पत्र की सत्यापित प्रति, परिवार पहचान पत्र संख्या, राशन कार्ड, जाति प्रमाण पत्र केवल अनुसूचित जातियों के लिए आवश्यक है। वहीं बीपीएल कैटेगरी से जुड़े आदि दस्तावेज की आवश्यकता होगी। उन्होंने बताया कि योजना का लाभ लेने के लिए बेटी के जन्म के एक साल के अंदर आवेदन किया जा सकता है। इसलिए सभी पात्र लोग आपकी बेटी हमारी बेटी योजना का लाभ निश्चित समयावधि में जरूर उठाएं। सीएम खट्टर ने की घोषणा, हरियाणा के विधायकों को ट्रेवलिंग अलाउंस के अतिरिक्त ड्राइविंग अलाउंस भी दिया जाएगा। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने घोषणा की कि विधायकों को अब अठारह रुपए प्रति किलोमीटर की दर से मिलने वाली ट्रेवलिंग अलाउंस के अतिरिक्त बीस हजार रुपए का ड्राइवर अलाउंस भी मिलेगा। मुख्यमंत्री ने यह घोषणा बजट सत्र के दौरान सदन में की। सीएम ने कहा कि मौजूदा प्रावधान के अनुसार एक विधायक द्वारा ऐसे स्थानों जो रेल से नहीं जुड़े हैं के बीच सड़क मार्ग द्वारा की गई यात्रा के लिए अठारह रुपए प्रति किलोमीटर की दर से ट्रेवलिंग अलाउंस मिलता है। अब हमने इसमें एक और प्रावधान किया है कि अब विधायकों द्वारा सड़क मार्ग से ऐसे स्थानों जो रेल से नहीं जुड़े द्वारा के बीच यात्रा के लिए अठारह रुपए प्रति किलोमीटर की दर से ट्रैवलिंग अलाउंस के अलावा बीस हजार रुपए का ड्राइवर अलाउंस भी दिया जाएगा।
पीएम किसान योजना अपडेट, किसान भाई 31 मार्च तक करवा लें ई केवाईसी का वेरिफिकेशन का काम, वरना खाते में नहीं आएंगे रुपए। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत लाभ ले रहे किसानों के लिए जरूरी खबर है। ऐसे किसानों को ई केवाईसी का वेरिफिकेशन करवाना जरूरी है। इसके लिए 31 मार्च तक का समय निर्धारित किया गया है। किसी भी सीएससी सेंटर पर जाकर वेरिफिकेशन करवाया जा सकता है। इसके लिए अपना आधार कार्ड साथ ले जाना जरूरी है। अगर यह काम नहीं करवाया तो आपके खाते में इस योजना की किस्त आनी बंद हो जाएगी। ई केवाईसी में रजिस्टर सभी किसान अपना वेरिफिकेशन जरूर करवाएं ताकि उन्हें लगातार संबंधित सरकारी योजना को लाभ मिलता रहे। यह कार्य पीएम किसान पोर्टल तथा संबंधित ऐप के माध्यम से निःशुल्क यानी फ्री में किया जाएगा। हरियाणा सरकार ने कृषि विभाग के अधिकारियों को निर्देश भी जारी किए हैं इस दिशा में, ताकि विशेष रूप से जागरूकता अभियान चलाकर ताकि किसानों को इसकी जानकारी मिल सके। पूर्व सैनिकों को राहत, सीएसडी कैंटीन में अप्रैल से शुरू होगी यह सुविधा, टोल फ्री नंबर भी होगा जारी। पूर्व सैनिकों एवं आश्रितों के लिए कैंटीन में ग्रोसरी और लिक्वर की ऑनलाइन बुकिंग अप्रैल महीने से शुरू कर दी जाएगी। कैंटीन प्रबंधन की तरफ से जल्द ही उपभोक्ताओं के लिए टोल फ्री नंबर भी जारी किया जाएगा, जिसके माध्यम से कार्ड धारक उक्त नंबर पर अपने मोबाइल से कॉल करके अपना टोकन बुक करा सकेंगे। यह जानकारी देते हुए नारनौल कैंटीन प्रबंधक मेजर शिव कुमार ने बताया कि अप्रैल माह में कार्ड धारक टोल फ्री नंबर पर अपना टोकन बुक कर सकेंगे। इसके लिए जल्द ही टोल फ्री नंबर जारी किया जाएगा। ऑनलाइन टोकन प्रक्रिया के लिए कैंटीन प्रबंधन की ओर से प्रभावी तरीके से कार्रवाई की जा रही है ताकि उपभोक्ताओं को अच्छी सुविधा प्रदान की जा सके। सरसों के बाद गेहूं भी करेगा किसानों की बल्ले बल्ले, ओपन मार्केट में एमएसपी से अधिक भाव रहने की है उम्मीद। सरसों की सरकारी खरीद वैसे तो सोमवार से शुरू हो चुकी है, परंतु ओपन मार्केट में भाव काफी अधिक होने के कारण सरकार को एमएसपी पर सरसों का एक भी दाना मिलने की उम्मीद नहीं है। ओपन मार्केट में इस बार गेहूं के भाव में तेजी सरकारी खरीद एजेंसियों को एमएसपी पर खरीद से वंचित रख सकती है। भाव ज्यादा मिलने से गेहूं की फसल भी किसानों की मौज करने वाली है। ऐसे में गेहूं की खरीद के दौरान मंडियों में होने वाली मारामारी इस बार देखने को नहीं मिलेगी। इस बार सरसों का न्यूनतम समर्थन मूल्य पाँच हजार पचास रुपए रखा गया है, परंतु इस समय सरसों के भाव पैंसठ सौ रुपए प्रति क्विंटल तक चल रहे हैं। रेवाड़ी जिले में इस बार गेहूं का रकबा करीब तीस फीसदी तक कम है। सरकार ने इस बार गेहूं का एमएसपी दो हजार पंद्रह रुपए निर्धारित किया हुआ है। इस समय बाजार में गेहूं के दाम की बात करें तो बाईस सौ रुपए से लेकर बाईस सौ पचास रुपए प्रति क्विंटल तक बने हुए हैं। मार्केट रेट कम आने की स्थिति में ही सरकारी एजेंसियों को अपने गोदाम भरने के लिए गेहूं मिल सकेगा। इसके लिए सरकार को मजबूरी में बोनस का सहारा इसके लिए सरकार को मजबूरी में बोनस का सहारा लेना पड़ सकता है। हरियाणा में पुरानी पेंशन योजना लागू करने को लेकर सीएम का बड़ा बयान, देखिए क्या बोले मनोहर लाल खट्टर। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने बजट सत्र के दौरान बलराज कुंडू और विपक्षी विधायकों द्वारा उठाई जा रही पुरानी पेंशन स्कीम को लेकर साफ कर दिया है कि उनका पुरानी पेंशन स्कीम लागू करने का कोई इरादा नहीं है। मुख्यमंत्री ने एक बार फिर से नई पेंशन योजना के लाभ भी गिनाए। साथ ही राजस्थान में कांग्रेस शासित राज्यों में इसे लागू करने को लेकर कहा कि हर बात के पीछे सियासी कारणों को लेकर वह फैसला नहीं लेंगे। मुख्यमंत्री ने विधानसभा बजट सत्र के दौरान कर्मचारियों और अधिकारियों को पुरानी पेंशन योजना लागू करने के सवाल पर दो टूक जवाब दिया कि इसे लागू करने का हरियाणा सरकार का कोई इरादा नहीं है। कुल मिलाकर निर्दलीय विधायक बलराज कुंडू और कांग्रेस की ओर से नेता विपक्ष पूर्व सीएम भूपेंद्र सिंह हुड्डा पूरे मामले में वकालत करते हुए दिखाई दिए। लेकिन मुख्यमंत्री ने पुरानी पेंशन स्कीम को लेकर स्पष्ट जवाब दिया और कहा कि नई पेंशन स्कीम ही राज्य में लागू रहेगी। एलआईसी पॉलिसी अपडेट, मात्र दो सौ तैंतीस रुपए जमा कराकर पाएं सत्रह लाख रुपए तक का फंड। क्या आप ऐसी पॉलिसी में निवेश करने की सोच रहे हैं जिसमें आपको कई बेनिफिट्स मिल सके? तो आप एलआईसी की जीवन लाभ पॉलिसी में निवेश कर सकते हैं। इसमें रोजाना केवल दो सौ तैंतीस रुपए जमा कराकर आप कुछ ही सालों में सत्रह लाख रुपए तक के मालिक बन सकते हैं। इतना ही नहीं, इसमें आपको कई अन्य बेनिफिट्स भी दिए जाएंगे। परिवार का भविष्य सुरक्षित रखने और बेस्ट रिटर्न के लिए जानी जाने वाली पॉलिसी जीवन लाभ में आप डेथ क्लेम समेत कई अन्य बेनिफिट्स पा सकते हैं। यह भारतीय जीवन बीमा निगम की नॉन लिंक्ड पॉलिसी है। इसमें एक सीमित प्रीमियम भुगतान करना होता है। यह एक लिमिटेड पीरियड प्लान है। इसमें बच्चे के भविष्य की सुरक्षा के लिए जैसे कि पढ़ाई, शादी आदि के लिए निवेश करना एक अच्छा विकल्प माना जा सकता है। इसमें आठ से उनसठ वर्षीय उम्र के व्यक्ति निवेश कर सकते हैं। कम से कम दो लाख रुपए तक का निवेश करना जरूरी है। अधिकतम निवेश की बात करें तो दो लाख रुपए से ऊपर कितने भी किया जा सकता है। इसमें सोलह, इक्कीस और पच्चीस साल तक पॉलिसी पीरियड लेना जरूरी होता है। इसमें निवेशकों को लोन की सुविधा भी दी जाती है। लोन का फायदा कम से कम तीन साल के बाद में दिया जाता है। प्रीमियम पर टैक्स छूट भी मिलती है। पॉलिसी धारक की मृत्यु या फिर अपंग होने पर नॉमिनी को बीमा रकम और अन्य बेनिफिट्स भी दिए जाएंगे। एक उदाहरण के माध्यम से हम आपको बताते हैं कि समझ लीजिए कि आपने तेईस साल की उम्र में सोलह साल के टर्म प्लान और दस लाख रुपए का सम एश्योर्ड के ऑप्शन चुना है। ऐसे में आपको दस साल तक प्रतिदिन दो सौ तैंतीस रुपए भरने होंगे। ऐसे में कुल रकम आठ लाख पचपन हजार एक सौ सात रुपए बनती है जो आपको भरना होगा। वहीं सोलह साल बाद यानी जब आप उनतालीस साल के हो जाएंगे तब आपको मैच्योरिटी रकम सत्रह लाख तेरह हजार रुपए मिलेगी। यूनिवर्सिटी में दाखिले के लिए नहीं होगी बारहवीं के नंबरों की आवश्यकता, सिर्फ एक एंट्रेंस टेस्ट से मिलेगा सेंट्रल यूनिवर्सिटी में एडमिशन। देश के केंद्रीय विश्वविद्यालयों में एडमिशन का सपना देख रहे युवाओं के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। इस संबंध में विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यानी यूजीसी की तरफ से एक बड़ी घोषणा की गई है, जिसके तहत अब सेंट्रल यूनिवर्सिटीज में एडमिशन बारहवीं के अंकों के आधार पर नहीं बल्कि सिर्फ एक कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट यानी सीयूईटी के आधार पर दिया जाएगा। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो देश के सभी पैंतालीस केंद्रीय विश्वविद्यालयों के ग्रेजुएट कोर्स में दाखिले के लिए जुलाई के पहले हफ्ते में सीयूईटी का आयोजन किया जाएगा। ये कॉमन यूनिवर्सिटीज एंट्रेंस टेस्ट एक कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा जो नेशनल टेस्टिंग एजेंसी यानी एनटीए आयोजित करेगा। इस टेस्ट का पैटर्न जल्द ही जारी किया जाएगा और अप्रैल के पहले हफ्ते से परीक्षा के लिए रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया भी आरंभ हो जाएगी। यूजीसी इस संबंध में जल्द ही विस्तृत सूचना जारी करेगी। अगर आप भी सेंट्रल यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने की सोच रहे हैं तो आपको सीयूईटी में शामिल होना होगा और उसमें अच्छे अंक भी लाने होंगे। ये देश के नामी गिरामी विश्वविद्यालयों में दाखिला पाने का एक शानदार मौका होगा। टोल प्लाजा के पास रहने वाले ग्रामीणों के लिए खुशखबरी है। वहीं नितिन गडकरी ने भी एक बड़ा ऐलान किया है। टोल प्लाजा के पास रहने वाले लोगों के लिए केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने लोकसभा में बड़ा ऐलान किया है। उन्होंने कहा कि जो लोग टोल प्लाजा के पास रहते हैं और जिनके पास आधार कार्ड है, हम उन्हें पास प्रदान करेंगे। केंद्रीय मंत्री ने कहा कि इसके अलावा मैं सुनिश्चित करता हूं कि साठ किलोमीटर के भीतर केवल एक टोल प्लाजा ही रहेगा और यदि कोई दूसरा टोल प्लाजा है तो इसे अगले तीन महीनों में बंद कर दिया जाएगा। नितिन गडकरी ने आत्मनिर्भर, सुखी, समृद्ध और संपन्न भारत बनाने के मोदी सरकार के संकल्प के प्रति मंत्रालय की प्रतिबद्धता को दोहराते हुए कहा कि साल 2024 तक भारत का सड़क आधारभूत ढांचा अमेरिका के बराबर हो जाएगा, जिससे विकास एवं आर्थिक वृद्धि होगी तथा पर्यटन को भी बढ़ावा मिलेगा। सरकारी नौकरी update, Haryana state health society ने सात सौ सतासी कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर के पदों पर निकाली भर्ती, कैंडिडेट्स 6 अप्रैल तक करें apply. National health mission Haryana NHM Haryana के अंतर्गत हरियाणा स्टेट हेल्थ सोसाइटी ने सात सौ सतासी mid level health provider cum community health officer यानी एमएलएचएम कम सीएचओ पदों पर भर्ती निकाली है। यह भर्ती सब सेंटर लेवल हेल्थ और वेलनेस सेंटर्स पर प्राइमरी हेल्थ केयर सर्विस को बेहतर बनाने के लिए की जा रही है, जो हरियाणा के अठारह जिलों में होगी। भर्ती के लिए योग्य उम्मीदवार ऑनलाइन आवेदन छह अप्रैल दो हजार बाईस तक कर सकते हैं। आवेदन के बाद ओएमआर बेस्ड एग्जाम होगी। इसका आयोजन 24 अप्रैल को चंडीगढ़ व पंचकुला में किया जाएगा। आवेदन की आखिरी तारीख की बात करें तो 6 अप्रैल 2022 है। परीक्षा का तारीख और समय की बात करें तो 24 अप्रैल 2022 को सुबह साढ़े दस बजे से दोपहर साढ़े बारह बजे तक होगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन एवं काउंसलिंग की बात करें तो 2 मई से लेकर 17 मई 2022 के बीच होगी। दिल्ली में भगत सिंह के नाम पर स्कूल, बच्चों को फौज में भर्ती होने की फ्री ट्रेनिंग देंगे। 200 सीटों के लिए 18,000 एप्लीकेशन आई। दिल्ली में सैनिक स्कूल का नाम शहीद भगत सिंह के नाम पर रखा जाएगा। यहाँ बच्चों को फौज में भर्ती होने की ट्रेनिंग दी जाएगी। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने कहा कि 23 मार्च को यानी आज शहीद आजम भगत सिंह का शहादत दिवस है। 23 मार्च को भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को फांसी दी गई थी। 20 दिसंबर को कैबिनेट ने फैसला किया था कि दिल्ली में एक ऐसा स्कूल बनाएंगे जहाँ पर बच्चों को फौज में भर्ती होने की ट्रेनिंग दी जाएगी, ताकि वे एनडीए, सेना, नेवी और एयरफोर्स में भर्ती हो सके। उस स्कूल का नाम होगा शहीद Bhagat Singh armed preparatory school. उन्होंने बताया कि इस स्कूल में पढ़ाई से लेकर सब कुछ फ्री होगा। यह आवासीय होगा। इसमें लड़के और लड़कियों को अलग से रहने की सुविधा दी जाएगी। स्कूल के अंदर अफसरों वाली क्वालिटी छात्रों को सिखाई जाएगी। यहाँ पर एक्सपर्ट फैकल्टी की बात करें तो साफ तौर पर retired army, navy, air force अफसर होंगे। उन्होंने बताया कि दिल्ली का रहने वाला कोई भी बच्चा इसमें एडमिशन ले सकता है। स्कूल में नौवीं और ग्यारहवीं में एडमिशन ले सकेंगे। दोनों कक्षाओं के लिए सौ सौ सीटें होंगी। उन्होंने कहा कि इस साल से इसकी क्लास शुरू हो जाएगी। सत्ताईस मार्च को नौवीं क्लास में दाखिले के लिए और अट्ठाईस मार्च को ग्यारहवीं क्लास में एडमिशन के लिए टेस्ट होंगे। यह पहले चरण का टेस्ट होगा। नतीजों के आधार पर बच्चों का एडमिशन दिया जाएगा। आज खबरों में बस इतना ही। बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए CWB Hindi news. नमस्कार।